तो गाइज आज बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पे आज हम लोग फोकस करेंगे। गाइज उसको हम देखेंगे कि कैसे उसमें क्या संभावनाएँ हैं जो हम लोग नहीं बना पाते हैं, उसको एक ऐसे ट्रिक द्वारा फेस किया गया है कि जो आप बहुत एक नॉर्मली ट्रिक है जिसके द्वारा आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप स्किप करके जाइएगा नहीं, नहीं तो बहुत ही एक अच्छा टॉपिक से आप भूल जाइएगा और उसको बना नहीं पाइएगा। तो गाइज फोकस कीजिए। गाइज आज हम लोग बात करेंगे <clears throat> कि परिमेय संख्या, ये जो परिमेय संख्या होता है, ये परिमेय संख्या होता है जो p बाई क्यू के रूप में हो। क्या वो परिमेय संख्या वो संख्या है जो p बाई क्यू के रूप में हो, यानी अंश बटे हर के रूप में हो, जहां q equal to not zero. Guys ये जीरो इसलिए लिखा रहता है कि जहां भी ये अगर जीरो होगा तो ये क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड। ठीक है, ये अपरिभाषित हो जाएगा, इसको हम परिभाषित नहीं कर सकते हैं। जैसे वन बाई जीरो हो तो क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड, ये क्या है, परिभाषित होगा ही नहीं। बट ये जीरो बाई अगर वन हो जाए तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो गाइज इस पर हम आज फोकस करेंगे कि <clears throat> थ्री बाई फाइव आपका क्या है, थ्री बाई फाइव एक परिमेय संख्या है। क्या है, एक परिमेय संख्या है जिसको हम p बाई क्यू के रूप में हम क्या किए हैं, लिखे हैं, जिसको हम p बाई क्यू के रूप में लिखे हैं। अब देखिए गाइज यहाँ पे दो तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है कि फाइंड द वैल्यू ऑफ, देखिए यहाँ पे परिमेय संख्या, परिमेय संख्या निकालें। ठीक है, एक डाटा दिया होगा उसमें से बोलेगा कि पांच परिमेय संख्या निकाले, छः परिमेय संख्या निकाले या अनंत परिमेय संख्या निकाले। तो गाइज आपको पता होगा कि एक जैसे किसी भी एक और दो में, एक और दो के बीच क्या होगा, कितने परिमेय संख्या निकाला जा सकता है, अनंत परिमेय संख्याएं निकाला जा सकता है। तो गाइज आज इसी पे फोकस करना है और एक ऐसी ट्रिक, एक ऐसी ट्रिक मैं बताऊंगा जो आप आसानी से, बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं और उसको ज़्यादा आपको उसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। बस ट्रिक को फॉलो कीजिए और आप आसानी से क्या करेंगे, उसको फाइंड आउट कर लेंगे। तो गाइज आज इसी पे चर्चा होगा। तो देखिए क्वेश्चंस है हमारे पास। क्वेश्चन क्या है कि क्वेश्चन है ये आपकी तीन और चार, ये क्या है, तीन और चार, क्या है, डाटा दिया हुआ है, तीन और चार के बीच पाँच परिमेय संख्या ज्ञात करें। क्या है, तीन और चार के बीच कितनी परिमेय संख्या ज्ञात करें, पाँच परिमेय संख्या। तीन और चार के बीच कितनी परिमेय संख्या, तो पाँच परिमेय संख्या ज्ञात करें। तो गाइज इसको हम कैसे हल करेंगे और क्या है मेरा जो आप लोगों को ट्रिक हम बता रहे हैं। गाइज देखिए इसको जब हम हल करेंगे तो यहाँ पे ट्रिक दे रहा है आर प्लस एस, ठीक है, क्या करेंगे, R plus S by two, इस ट्रिक को हम क्या करेंगे, फॉलो करेंगे। क्या करेंगे, R plus S by two, इसको क्या करेंगे हम आर मान लेंगे और इसको क्या करेंगे, एस मान लेंगे। तो देखिए यहाँ पे तीन प्लस चार बाई टू यानी कितना हो गया, सात बटे दो, ये सात बटे दो हो गया। अब गाइज यहाँ देखने की बात है कि आपको <clears throat> सात बटे दो तो हो गया, बट क्या ये कितने परिमेय संख्या है, पाँच परिमेय संख्या है, नहीं। तो हम इसको क्या करेंगे, हम इसको क्या करेंगे फिर से देखिए सात बटे दो हो गया। अब यहाँ पे हम लोग फॉलो करेंगे वन बाई टू, ठीक है, इसको वन बाई टू करेंगे, फिर ये देखो सात बटे दो प्लस, ठीक है, वन बाई टू सात बटे दो प्लस, उसके बाद फिर से एक लेंगे, इसको क्या करेंगे, थ्री ले लेंगे, क्या करेंगे, आर ले लेंगे, यानी हम इसको क्या मान लिए, एस मान लिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, सात बटे दो अब प्लस थ्री है तो कितना हो जाएगा, सात प्लस तीन दूना छः बाई टू, बाई टू तो है ही, क्या है बाई टू ये पहले से है, तो छः सात तेरह बटे चार हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ये गुना हो जाएगा तो तेरह बटे चार, क्या हो जाएगा, तेरह बटे चार। अब देखिए अब क्या करेंगे हम, तेरह बटे चार तो है, अब इसको क्या करेंगे हम, फिर इसमें क्या करेंगे, फोर जोड़ेंगे, थ्री जोड़ेंगे चाहे फोर जोड़ेंगे, बात बराबर ही होगा। तो अब इसको देखिए इंटू में वन बाई टू कर दिए। अब देखिए तेरह प्लस चार चौके सोलह बाई Four into one by two equal to छः तीन नौ, क्या हो जाएगा? उनतीस बटे आठ। क्या हो जाएगा? उनतीस बटे आठ। तो गाइज देखिए ऐसे ही आपके, ऐसे ही आपके परिमेय संख्या निकाला जाएगा। तो देखिए इस पे क्या करेंगे हम, इस पे हम क्या करेंगे, आपका इस पे वैल्यूएशन रखेंगे। देखिए यही ट्रिक है, R plus S by two, R plus S by two, ठीक है, दिख रहा है आपको। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अब देखिए दूसरा क्या है, आपको दूसरा ट्रिक क्या है इसी का। देखिए तीन जो दिया हुआ है इसको हम लोग करेंगे कि एन प्लस वन कर देंगे। क्या करेंगे, एन प्लस वन। एन कितना बोल रहा है, पाँच। क्या बोल रहा है, पाँच, ठीक है। तो देखिए पाँच, तो पाँच क्या करेंगे, पाँच प्लस एक कितना करेंगे, छः। अब देखिए इसको क्या करना है, ऐसे भाग देना है कि हमारा क्या हो, तीन हो। तो हम क्या करेंगे, अठारह बटे छः दे सकते हैं, अठारह बटे छः, छः एकम छः और छः तिरी अठारह, छः एकम छः और छः तिरी अठारह, ठीक है गाइस। देखिए ये दूसरा नंबर है, क्या है ये दूसरा नंबर है। फर्स्ट नंबर आपका ट्रिक ये है, बस दूसरा नंबर ट्रिक ये है, ठीक है। अब देखिए <clears throat> अठारह बटे छः हो गया। अब इसको देखिए, अब दूसरा वाला क्या है आपका, चार है, चार हो गया। अब देखिए ये चार को क्या करेंगे हम, ऐसे भाग देंगे कि हमारा क्या होगा, चार होगा। तो इसको क्या करेंगे, चौबीस बटे छः दे सकते हैं। एन प्लस वन है, एन प्लस वन से भाग देना ही है आपको, तो छः चौका चौबीस। अब देखिए अठारह बटे छः और चौबीस बटे छः में पाँच परिमेय संख्या, देखिए अठारह बटे छः और चौबीस बटे छः में पाँच परिमेय संख्या क्या हो जाएगा, उन्नीस, उन्नीस बटे छः, बीस बटे छः, इक्कीस बटे छः, बाईस बटे छः, तेईस बटे छः, कितना हो गया, और एक चौबीस बटे छः तो है ही, दो दो चार और दो छः एक पाँच हो गया, पाँच ही निकालना था ना हमको, पाँच, ठीक है गाइज। उन्नीस बटे छः, बीस बटे छः, इक्कीस बटे छः, बाईस बटे छः, तेईस बटे छः, ये पांच परिमेय संख्या क्या हो गया आपको ज्ञात हो गया। तो गाइज अब देखिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि अगर वो परिमेय संख्या में हो, क्या हो, पी बाई क्यू के रूप में हो, तो हम उसको कैसे फाइंड आउट करेंगे, परिमेय संख्या कैसे उसके बीच में परिमेय संख्या हम लोग निकालेंगे उसको देखते हैं, ठीक है।
अब देखिए, अब ये क्वेश्चन है, ये तो देख लिए हम लोग प्राकृतिक संख्या में तीन और चार के बीच में देख लिए। ऐसे ही आपके क्वेश्चन आएंगे पाँच छः एक दो तीन, जितना हो भी कितना हो भी आपके क्वेश्चन आए, दो डिजिट में आपको कितना हो भी फाइंड आउट करना है परिमेय संख्या, तो उसको हम ट्रिक बता दिए, उस पर रख दीजिएगा। जब वैल्यूएशन को क्या हो जाएगा, अपने आप जितना आपको फाइंड फाइंड आउट करना है तो उतना निकल जाएगा। बट अब देखिए अब दूसरा है आपको कि परिमेय संख्या निकालना। आपको अगर डिजिट दिया हो, क्या हो, अगर डिजिट दिया हो, जैसे डिजिट है तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच, क्या है तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच में क्या करना है, छः परिमेय संख्या फाइंड आउट करना है। क्या करना है, फाइंड आउट करना है। कितने परिमेय संख्या, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच में कितने परिमेय संख्या, छः परिमेय संख्या फाइंड आउट करना है। तो क्या करेंगे हम लोग, <clears throat> देखिए इसका भी एक ट्रिक है, बहुत अच्छा ट्रिक है। देखिए इसको क्या करेंगे हम, देखिए इसको क्या मान लिए हम, एक्स मान लिए, इसको क्या मान लिए, वाई मान लिए। तो देखिए यहाँ से ट्रिक क्या कर रहा है, अब देखिए यहाँ पे हम डिफ डी निकालेंगे, ठीक है, डी निकालेंगे तो ये देखिए y minus x by n plus one, क्या होगा, y minus x by n plus one. अभी हम पिछले आपके क्वेश्चन में बताए थे कि जितना हमें निकालना है, छः निकालना है, पाँच निकालना है, चार निकालना है, दो निकालना है, तो उसको क्या करेंगे हम लोग, एन मानेंगे। क्या मानेंगे बाबू, क्या मानेंगे हम, उसको एन मानेंगे, ठीक है। नहीं समझ में आया तो कमेंट करो, फिर से हम बताएंगे आपको, ठीक है। देखिए तो एन इक्वल टू कितना है, सिक्स है। क्या है, एन इक्वल टू सिक्स है। अब देखिए इसको एन प्लस वन किए तो कितना हो जाएगा, six plus one equal to कितना हो जाएगा, सेवन। क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। अब गाइस देखिए डी निकालते हैं हम तो क्या हो जाएगा, <clears throat> y minus x by seven. देखिए अब तीन बटे पाँच क्या है, y क्या है, चार बटे पाँच है, चार बटे पाँच माइनस तीन बटे पाँच। देखिए x माइनस वाई नहीं होगा, y माइनस एक्स होगा, ठीक है, बाई सेवन। पाँच का पाँच हो जाएगा लघुत्तम, उसको चार में से तीन गया बटे पाँच बटे सात। अब क्या हो जाएगा ये? एक बटे पाँच गुने सात, ये जब नीचे वन है ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? एक बटे पैंतीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू? एक बटे पैंतीस हो जाएगा। अब देखिए ये आपके क्वेश्चन आ गया एक बटे पैंतीस हो गया। अब इसको हम क्या करेंगे, एक बटे पैंतीस को, तो गाइज इसमें देखिए एक, एक बटे जो पैंतीस है उसको हम फिर से अब जो ये डी निकाले हैं तो इसको हम रखेंगे x plus d, x plus two d, x plus three d, क्या x plus four d, x plus five d, तो और उसके बाद निकालेंगे एक्स प्लस सिक्स डी। कितना निकालना है हमको? छः निकालना है। तो गाइस एक एक करके देखते हैं हम लोग। एक्स प्लस डी, ठीक है, एक्स कितना है भाई? तीन बटे पाँच, क्या है? तीन बटे पाँच प्लस डी कितना निकला हुआ है? एक बटे पैंतीस। अब देखिए एक्स है एक तीन बटे पाँच और डी निकला हुआ है एक बटे पैंतीस, एक्स है तीन बटे पाँच और डी निकला हुआ है एक बटे पैंतीस। तो गाइस देखिए अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, इसको जोड़ेंगे। क्या करेंगे? जोड़ेंगे। पैंतीस का पैंतीस लघुत्तम होगा, क्या हो जाएगा? सात थ्री इक्कीस बट इक्कीस प्लस वन हो गया, बाईस बटे पैंतीस। क्या है आपका? फर्स्ट है। क्या है? फर्स्ट आ गया आपका। एक्स, एक्स प्लस डी क्या हो गया? फर्स्ट। परिमेय संख्या फर्स्ट क्या हो गया? एक्स प्लस बाईस बटे पैंतीस हो गया। अब देखिए दूसरा निकालते हैं हम, एक्स प्लस टू डी, तो इसको क्या करेंगे हम? तीन बटे पाँच प्लस दो बटे पैंतीस हो जाएगा। तो ये कितना होगा? पैंतीस का पैंतीस, सात का इक्कीस प्लस दो यानी तेईस बटे पैंतीस हो गया। और देखिए एक्स प्लस थ्री डी निकालेंगे, तीन बटे पाँच प्लस तीन बटे पैंतीस क्या हो जाएगा? सात त्रिका इक्कीस प्लस तीन बटे पैंतीस यानी चौबीस बटे पैंतीस। क्या होगा बाबू? चौबीस बटे पैंतीस। ऐसा ही आपका पच्चीस बटे पैंतीस, छब्बीस बटे पैंतीस, सत्ताईस बटे पैंतीस, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच एक छः, क्या हो गया? छः परिमेय संख्या आपके आ गए, छः परिमेय संख्या आ गया। अब गाइस इसका भी दूसरा हल है, क्या है? इसका भी दूसरा ट्रिक है। ट्रिक नंबर वन आपको एक बार फिर से देखना हो तो बता देते हैं क्या करेंगे हम इसको। <coughs> इसको तीन बटे पाँच को क्या करेंगे, एक्स मानेंगे, जो ज़्यादा वैल्यू उसको वाई मानेंगे, चार बटे पाँच को क्या मानेंगे, वाई मानेंगे। अब गाइस देखिए यहाँ पे डी इसको लेंगे, ट्रिक पे रखेंगे y minus x by n plus one, ठीक है, चार बटे पाँच माइनस तीन बटे पाँच किए हम यहाँ पे, ये चार बटे पाँच माइनस तीन बटे पाँच इस पे किए, एन प्लस वन कितना आया है, सात आया है। उसके बाद चार में से तीन गया पाँच, पाँच का लघुत्तम पाँच हो गया, चार में से तीन गया वन होगा, उसके बाद सात, ये तो एक बटे पैंतीस हो गया। अब इसको क्या किया हम लोग, देखिए कितना हो भी आपको निकालना है उस पर रखते जाएंगे, x plus d, x plus two d, ये फर्स्ट आपका परिमेय संख्या, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स ऐसे हो गया। तो एक्स प्लस डी को रखे तीन बटे पाँच प्लस वन बटे पैंतीस, तो पैंतीस पाँच और पैंतीस का लघुत्तम पैंतीस होगा। उसके बाद जब भाग देंगे तो सात तरीका इक्कीस प्लस वन क्या हो गया, बाईस प्लस बाईस बटे पैंतीस हो गया। तो गाइज यहाँ पे आपको ये आ गया। अब देखिए आपको ट्रिक नंबर ये वन था, ट्रिक नंबर क्या बता रहे हैं आपको, दो बता रहे हैं। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से समझिएगा तो आपको पूरा समझ में आएगा। आप एक बार फिर से अपने बुक निकालिए और उसमें अपने क्वेश्चन को देखिए और वहाँ से फाइंड आउट कीजिए, ठीक है, इस ट्रिक पे रखिए और बिल्कुल फाइंड आउट होगा। तो गाइज अब देखिए दूसरा नंबर ट्रिक देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर जो ट्रिक है, अभी इससे पहले आपको क्वेश्चन में मैंने बताया था कि r plus s by two, इस पर क्या रखना है, r plus s by two, किसी को भी आर मानना है एस मानना है, ठीक है। वैसे ही इस पर क्या करेंगे, ट्रिक नंबर दो है, क्या है ट्रिक नंबर दो, r plus s by two पे रखेंगे, ठीक है। अब देखिए चार बटे पाँच प्लस तीन बटे पाँच बाई दो, ठीक है। इसको हम क्या करेंगे, चार तीन सात बटे पाँच हो गया, सात बटे पाँच हो गया। अब इसको गुने दो हो जाएगा, सात बटे दस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सात बटे दस हो गया, ठीक है। अब देखिए इसको क्या करेंगे, फिर से हम एक आर मानेंगे, एक एस मानेंगे, क्या मानेंगे फिर, तीन बटे पाँच प्लस सात बटे दस इंटू वन बाई टू, तो पहले से ही है, वन बाई टू कर लेंगे तो आर प्लस एस हो जाएगा, ठीक है भाई। अब देखिए तो वन बाई टू पहले से है तो क्या हो जाएगा, तीन दूना छः प्लस सात बाई दस, तेरह बटे दस इंटू वन बाई टू, वन बाई टू कितना हो जाएगा? तेरह बटे बीस। क्या हो जाएगा बाबू? तेरह बटे बीस। फिर इसको देखते हैं। अब देखिए चार, अब एस को आर को रख दिए, अब एस को लेकर रखेंगे। वन बाई टू इंटू चार बटे पाँच प्लस तेरह बटे बीस। बीस का लघुत्तम लेंगे, बीस पाँच का लघुत्तम लेंगे, बीस होगा। और देखिए चार, चार चौका सोलह प्लस तेरह इंटू वन बाई टू कितना हो जाएगा? तेरह और सोलह कितना? छः तीन नौ उनतीस बटे कितना हो जाएगा? बीस वन बाई टू तो उनतीस बटे चालीस। क्या होगा बाबू? उनतीस बटे चालीस। ऐसे ही क्या होगा, ये आपका फर्स्ट हो गया, सेकंड, थर्ड, ऐसे ही क्या करोगे आप? फाइंड आउट कर लोगे। क्या करोगे आप? जितना भी आपको फाइंड आउट करना है उतना आप निकाल लोगे। तो गाइज <coughs> ऐसे ही ट्रिक सीखने के लिए आप आ सकते हो, हमारे कोचिंग इंस्टीट्यूट है ramnagar में, gyandeep coaching इंस्टीट्यूट है गाइज, उसके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप देख रहे हो। इससे बहुत ही आप लोगों को ट्रिकली जो भी आपके टॉपिक्स है नाइन्थ, टेंथ, एलेवेंथ और competitive exam के, वो आते रहेंगे आप लोगों को। तो गाइज आप अगर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Okay okay, thank you, thank you very much.